Hello guys, I am Rikky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. As you know, today it's Sunday and in the segment of Sunday I have come with a good story for you. तो आज भी एक अच्छी कहानी लेकर आए हैं और आज की कहानी बहुत ही छोटी और बहुत ही साफ सुथरा प्रेरणादायक है। तो आइए आज की कहानी को देखते हैं क्या है। कहानी का आगाज़ करते हैं गाइस। कहानी इस प्रकार है कि एक गांव है और गांव जो है, गांव के बाहर जो कि जो बाहरी एरिया है उसका, उसमें बहुत बड़ा बड़ा जंगल है और जंगल के पीछे भी और गांव है। तो उस जंगल में बहुत सारे जानवर रहते हैं और बहुत सारे आदमी भी रहते हैं। उसमें जो है गाइस एक गधा रहता है। तो एक दिन क्या होता है, वो गधा जो है उसको अंदर से ये जानने की इच्छा होती है कि इस गांव के बाहर क्या है, मतलब जहां वो रह रहा है उसके बाहर क्या है। वो जो ऐसे देखता है कि बहुत बड़ा जंगल है तो इसके पीछे क्या होगा, इस तरह की उत्कंठा उस गधे के मन में बार बार होती है और वह बार बार बेचैन होता है कि उसके पीछे मैं जाऊं, कभी देखूं कि इसके पीछे क्या है। बस क्या होता है, एक दिन वो गधा जो है देखने के लिए निकल पड़ता है कि देखें आखिर इस इसके पीछे क्या है। तो वो एक जंगल के रास्तों बीचों बीच धीरे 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 गोल मटोल घूमते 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 वो जो है एक दूसरे शहर पहुंच जाता है। उस गांव से निकल करके अगला गांव या अगला शहर जो भी हो वहां पहुंच जाता है। तो यहाँ जब लोगों को ये बात मालूम होती है कि गधा गांव से निकल गया बाहर, तो वो लोग उसके बारे में सोचते हैं कि अच्छा ही हुआ, क्योंकि वो तो अच्छा ही जगह पर चला गया, यहाँ बहुत कष्ट था, बहुत दिक्कत था, या उसको मन नहीं लगता था, जो भी हो। तो अगर वो चला गया तो उसके बारे में पॉजिटिव ये बात लेके चला था कि गधा अच्छा जगह पर पहुँच गया, वो जहाँ भी होगा सुखी संपन्न होगा। तो फिर बाद में कुत्तों को ये बात मालूम हुई कि गधा कहीं जंगल के बाहर निकल गया। कुत्तों को सूंघने की आदत आदत होती है, वह भी धीरे धीरे सूंघते सूंघते जिस रास्ते से गधा गया था, धीरे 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 सूंघते सूंघते उसी रास्ते से कुत्ते भी जंगल से बाहर चले गए या उस गांव से बाहर चले गए, जंगल के उस पार चले गए। तो बाकी जानवर जो था उसमें भी ये होड़ मची कि कुत्ता कहाँ चला गया, गधा कहाँ चला गया। उन लोगों को लगा कि हमको भी देखना चाहिए कि बाहर क्या है। वो भी क्या हुआ, बस उसी पगडंडी पर जिस पर कुत्ता गधा गया था, धीरे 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 वो पगडंडी बन गई और जानवर जो गांव के थे धीरे धीरे उसी पगडंडी से होकर जाने लगे। फिर कुछ आदमी को भी काम लगा, उनको भी लगा कि आखिर देखते हैं इसके बाहर क्या है। तो फिर धीरे धीरे आदमी लोगों का भी आना जाना उसी पगडंडी से हो गया। देखते ही देखते वो पग वो पगडंडी इतना फेमस हो गई कि आदमी को जब भी उस पार जाना होता था तो लोग उसी पगडंडी का सहारा लेकर धीरे धीरे मुड़ते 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 वहाँ उस पार चले जाते थे। तो जब आवागमन ज़्यादा हो गई तो वह पगडंडी बहुत फेमस हो गया और वह एक रास्ता बन गया, एक रास्ता बन गया आदमी के लिए कि इसी पर चढ़ करके, इसी पर चल करके जो है लोग उस पार जा सकते हैं। जब गवर्नमेंट को, वहाँ की सरकार को ये बात मालूम हुई तो वो उन्होंने सोचा कि गांव के लोग जो है बहुत दूर जाते हैं, बहुत मेहनत करके जाना पड़ता है उनको, तो क्यों ना एक सड़क यहाँ पर बनवा दी जाए उस गांव से और उस तरफ निकलने के लिए एक सड़क बनवा दी जाए जिससे लोगों को जाने आने में आसानी हो, सुविधा हो। तो उन्होंने अपने अच्छे अच्छे इंजीनियरों को भेजा कि आप जाइए और वहाँ पर का सब कुछ अच्छा से अवलोकन करके उसका जो सही रास्ता हो बनवा दीजिए ढंग से, और फिर जो बियर होगी वो सरकार करेगी। इस तरह की बातें हो गई। तो इंजीनियर जब उस गाँव में आते हैं कि अब जो रास्ता बनवाने के लिए, तो वहाँ के लोगों से पूछता है कि ये रास्ता ठीक है?
सभी लोगों ने कहा ये रास्ता बहुत ही ठीक है और हम लोग बरसों से इस पर आ रहे हैं, जा रहे हैं, कहीं कोई बहुत अच्छी पगडंडी है और ये आम लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है, मतलब आने जाने के लिए रास्ता बहुत ही अच्छा है। तो फिर इंजीनियर ने कहा कि अच्छा एक बात बताओ, कोई है जो हमारे जो यह बता सकता है कि यह यह रास्ता बनाया किसने है? अगर मैं दूसरा कोई रास्ता इससे बेहतर दूं तो क्या आप उस पर चलना पसंद करेंगे? लोगों ने कहा कतई नहीं, ये रास्ता इतनी मेहनत से बनाई गई है, इतना सुंदर पगडंडी है इसका कि कहीं कोई दिक्कत नहीं होती और हम लोग बरसों से इसी पर आ रहे हैं, जा रहे हैं, हमको किसी दूसरे रास्ते की आवश्यकता नहीं है। इंजीनियर ने एक वृद्ध आदमी को बुलाया और उनसे पूछा, अच्छा महात्मा जी ये बताइए कि ये रास्ता जो बना बनाया गया तो सबसे पहले ये रास्ता किसने बनाया? तो महात्मा बोले कि ये रास्ता शायद एक गधे ने बनाई थी, सबसे पहले एक गधा ही था जिसने इस रास्ते को बनाई थी। तो ये इंजीनियर ने कहा तो ये रास्ता बहुत लंबा है, अगर मैं आपको एक रास्ता दूं जो बहुत ही शॉर्ट और बहुत ही अच्छा, अपने गांव, आपके गांव से इस गांव तक, जो आप इतना रास्ता चलकर इतना दूर भ्रमण करके तब आप यहाँ पहुंचते हैं, मैं चाह रहा था कि एक शॉर्ट रास्ता दूं, एक शॉर्ट वे दूं जिससे कि आप लोग सीधा इस गांव से उस गांव तक पहुंच जाएं, इतना घूमने की, इतना परेशान होने की आपको ज़रूरत ना हो। लेकिन आप लोगों का कहना है कि जो पगडंडी पहले से बनाई गई है उस इंजीनियर गधे द्वारा, उसी को आप मानने के लिए तैयार हैं। तो यहाँ पर तो मेरी, मैं जो कहना चाह रहा हूँ वो तो नहीं हो पा रहा है। तो फिर लोगों ने कहा कि ठीक है, अगर आपको ऐसी है, ऐसा है कि कोई ऐसा रास्ता हो सकता है जो इससे शॉर्ट और इससे बेहतर हो, तो वो क्यों ना आप वही बनाएं। तो इस कहानी की सीख यही थी गाइज कि गधा अपने मन से निकला था, उसको जैसे जैसे जो जो मन हुआ वैसे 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 करके निकल गया। अब कुत्ता उसको सूंघ सूंघ के निकल गया। इस प्रकार वो धीरे धीरे एक पगडंडी बन गई। अब अगर वो एक पगडंडी बन गई तो अब वही तो रास्ता हो गया, ऐसा तो नहीं कि अब सब लोग उसी से जाएंगे। और अगर देखा जाए तो वो बहुत ही लंबा और बहुत ही भयानक रास्ता था, क्योंकि वो गधे द्वारा बनाया गया रास्ता था। बाद में इंजीनियरों ने उस, उस रास्ते को शॉर्ट किया और जो सही जर्नी थी उससे हाफ जर्नी में लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक जो जहाँ जाना था जंगल के पीछे दूसरे गांव में, वो आराम से जा सकते थे। तो कहानी की सीख बस इतनी सी है गाइस कि हमारे जीवन में भी बिना सोचे समझे, बिना कुछ सोचे समझे हम लोग कभी-कभी एक ऐसा रास्ता जिस पे सब जा रहा है हम उसी को अपना लेते हैं और वह बहुत महंगा पड़ता है। महंगा इतना पड़ता है कि पूरे जीवन संपदा निकल जाती है और समझ में नहीं आता है कि कहाँ गए और कहाँ पहुँचे, क्या हुआ, और बाद में मालूम होता है कि हमारी अवस्था बहुत हो गई और अब कुछ हो नहीं सकता, बस ऐसे ही ज़िंदगी जी लिया जाए। तो जीवन में उसी रास्ते को चुने जो आपको पसंद हो और जो सबसे अच्छा हो, जो आपके अनुसार सही हो। गधे के अनुसार जो सही था उसने वो किया, उसको घूमना पसंद था, घूम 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 के पगडंडी बना करके जो आधा किलोमीटर डिस्टेंस था उसको ढाई किलोमीटर करके गया। तो क्या हम हम आदमी हैं, हम विवेक बुद्धि है हमारे में और हम सोच समझ सकते हैं। तो वही काम करें जिसमें आपको इंटरेस्ट हो, कोई दबाव से, कोई प्रेशर से कोई काम ना करें। इससे क्या होता है कि आप सिर्फ समय संपदा का बर्बाद कर रहे हैं और कुछ नहीं होता है, ना तो कोई टैलेंट आती है ना ही कुछ होता है और समय नष्ट हो जाता है। यही इसका अंतिम परिणाम होता है। तो जिस चीज़ में आपको आपकी रुचि हो, आपको अच्छा लगे, जिसमें आप कुछ कर सकते हैं, वही काम करें। धन्यवाद। कहानी कैसी लगी बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और आप लोग कमेंट बॉक्स में कुछ बताते नहीं हैं, बताइएगा जरूर कहानी कैसी लगी। Thank you.